नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यकाम और स्वागत है आप सभी का Indian Law School पर।
साथियों, इस वीडियो में हम आपके पास इन्फॉर्मेशन लेकर आए हैं Patna University में होने वाले एंट्रेंस टेस्ट के बारे में PhD के लिए। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो गई है और एप्लीकेशन प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। 6 जनवरी से लेकर 28 जनवरी 2023 तक interested candidates अप्लाई कर सकते हैं। जो यहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट होगा वो होगा 25 फरवरी 2023 को, वो होने वाला है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन वही है जैसे हर University में होती है, 55% मार्क्स आपको चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर और 5% का रिलैक्सेशन होता है रिजर्व कैटेगरी के लिए। जो टेस्ट होने वाला है वो देखिए यहाँ पर अलग अलग फैकल्टीज़ में होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फैकल्टी ऑफ ह्यूमैनिटीज़ में, फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस में, फैकल्टी ऑफ साइंस में, फैकल्टी ऑफ कॉमर्स में, फैकल्टी ऑफ Law में और फैकल्टी ऑफ Education में। फैकल्टी ऑफ Law में भी यहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है। आप जो और सब्जेक्ट है Hindi, English, Sanskrit, Maithili, Urdu, Arabic, Persian, philosophy, music, history, political science, home science, archaeology, sociology, economics, psychology, physics, chemistry, zoology, botany, commerce, education, बहुत सारे सब्जेक्ट में यहाँ पर हो रहा है। एक्चुअली ये एंट्रेंस टेस्ट ही बहुत सालों के बाद Patna University में हो रहा है। यहाँ पर निम्नलिखित कैटेगरी में आने वाले लोगों को रिटन टेस्ट से एग्जेम्पशन होगा, जिन्होंने UGC NET क्वालिफाई कर लिया है, CSIR NET qualify कर लिया है, गेट में जिन्होंने इनका हो गया है, या जिनके पास स्कॉलरशिप है कोई, फिर जो एक कोई स्कॉलरशिप है, नेशनल फेलोशिप जिनके पास है, वो एंट्रेंस टेस्ट देने से उनको एग्जेम्पशन है। इसी तरीके से जो टीचर्स हैं, Assistant Professor, associate professor, professor जो ऑलरेडी अपॉइंट हो गए हैं और उनके पास PhD नहीं है, वो लोग भी एग्जेम्प्टेड हैं। और University के नॉन Teaching एम्प्लॉय उनके उनके पास भी यहाँ पर एग्जेम्पशन है। यहाँ जो प्रोसीजर फॉर Admission टेस्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पेपर यहाँ पर दो होने वाले हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन भी हंड्रेड मार्क्स का होगा, पेपर टू भी हंड्रेड मार्क्स का होगा और उसके बाद बीस नंबर का इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू का वेटेज बहुत कम है, इंटरव्यू का जो यहाँ पर वेटेज है वो केवल बीस मार्क्स का है। और जो यहाँ पर रिटन टेस्ट में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, जनरल कैंडिडेट्स के लिए पचास परसेंट और रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए पैंतालीस परसेंट मार्क्स यहाँ पर लाने होंगे। उसके बाद ही जो है एटलीस्ट इतना होगा तब आप क्वालिफाई होंगे और आप इंटरव्यू के लिए कॉल होंगे। यहाँ जो पेपर वन आपका होने वाला है, पेपर वन होगा मल्टीपल चॉइस टाइप पे, नंबर ऑफ क्वेश्चन पचास होंगे, टाइम होगा एक आवर, मार्क्स जो है एक क्वेश्चन के लिए मिलेंगे आपको दो, यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है और ये ओ एम आर सीट पर होगा। यहाँ पर पेपर ले जाने की आपको, पेपर बुकलेट ले जाने की आपको परमिशन नहीं होगी। पेपर टू आपका सब्जेक्टिव होगा, आप यहाँ देख सकते हैं, ये भी दो घंटे का होगा और यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वो तीस मार्क्स, वो तीन ग्रुप में बटे होंगे, ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी। जो सिलेबस होगा, सिलेबस होगा Patna University के पीजी लेवल का और उस पीजी लेवल के जो सिलेबस में जो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स हैं उनको छोड़कर जितने मैंडेटरी सब्जेक्ट्स हैं उनसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जा सकते हैं, हर सब कंसर्न सब्जेक्ट का जो डिपार्टमेंटल सिलेबस है उससे रिलेटेड। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्रुप, यहाँ पे जो मेन्स पेपर होने वाले हैं वो तीन ग्रुप में बटेंगे, ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी। जो ग्रुप ए है, ग्रुप ए में आपको 150 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ग्रुप ए में आपसे 150 नंबर के क्वेश्चन, 150 वर्ड्स तक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Total आठ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे, जिसमें से पांच को आपको आंसर करना है। मैक्सिमम वर्ड लिमिट आपकी 150 की है। यहाँ पर हर क्वेश्चन छह नंबर का होगा, तो 30 नंबर के आपके शॉर्ट आंसर टाइप होंगे। उसके बाद जो ग्रुप बी है, आप ग्रुप बी में आपसे पूछे जाएंगे सात क्वेश्चन, जिसमें से आपको करने हैं चार क्वेश्चन। ये आप 200 शब्दों तक कर सकते हैं। और इसी तरीके से ये आपका होने वाला है 40 नंबर का। इसी तरीके से जो आपका ग्रुप सी है, ग्रुप सी में आपसे पूछे जाएंगे चार क्वेश्चन और उसमें से आपको करने हैं दो। मैक्सिमम वर्ड लिमिट है 500 शब्दों की और एक क्वेश्चन 15 नंबर का होगा, यानी कि 30 नंबर का ग्रुप शॉर्ट आंसर, फिर उससे थोड़ा सा बड़े 40 नंबर के क्वेश्चन होंगे और ग्रुप सी में आपके होंगे 30 क्वेश्चन। यहाँ सब में आपके पास क्वेश्चन ज़्यादा होंगे और आपके पास ऑप्शन होगा करने का। और डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट वो 25 फरवरी है, यहाँ आप देख सकते हैं। आपका जो टाइम ऑफ रिटन एग्जामिनेशन है, पेपर वन ऑब्जेक्टिव टाइप का एक घंटे का होगा, 50 क्वेश्चन दो नंबर का, और पेपर टू आपका सब्जेक्टिव टाइप का होगा, वो आपका दो घंटे का होगा। बाकी आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो रिसर्च जो पेपर वन है, पेपर वन आपका होने वाला है वो जनरल और रिसर्च एप्टीट्यूड का, पेपर वन जनरल और रिसर्च एप्टीट्यूड का, पेपर टू वो आपका होने वाला है सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट। तो पेपर वन का सिलेबस इन्होंने एडवर्टीजमेंट में दे रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने सब कुछ मेंशन कर रखा है, कितने क्वेश्चन रिसर्च एप्टीट्यूड से। पेपर वन में आप देख सकते हैं जो इन्होंने पाँच इन्होंने जो है चार पार्ट में बांट रखा है, रिसर्च एप्टीट्यूड और data interpretation, environment and sustainability और computer and information and communication technology awareness. इस पीडीएफ की लिंक हम आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दे रहे हैं, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और Patna University की वेबसाइट पर जाकर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन यहां पर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट 28 जनवरी 2023 है और जो आपका इंट्रेंस टेस्ट होने वाला है वो 25 फरवरी 2023 को है। कई सालों के बाद Patna University में PhD की नोटिफिकेशन जारी है। Bihar के जो छात्र, विशेषकर जो Bihar के लोग हैं, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। शुक्रिया।